आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, स्वागत है आपका Doubtnut पर। हमारा प्रश्न है, दो रेलगाड़ियाँ जिनकी लंबाई क्रमशः 120 मीटर तथा 80 मीटर है, एक ही दिशा में क्रमशः 40 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गतिमान है, एक दूसरे को पार करने में लगा समय होगा। चार विकल्प दिए गए हैं और इस प्रश्न को करते हैं हल। तो यहाँ पर सबसे पहले हम निकालते हैं कुल दूरी। कुल दूरी बराबर दो रेलगाड़ियाँ एक दूसरे को पार कर रही यानी अपनी अपनी लंबाई को पार करेंगी, तो कुल दूरी में दोनों रेलगाड़ियों की लंबाई का योग हो जाएगा। 120 मीटर धन 80 मीटर बराबर हो गया 200 मीटर। 200 मीटर आ गई हमारे पास कुल दूरी। अब निकालते हैं सापेक्ष चाल। यहाँ पर बोला गया है कि दोनों एक ही दिशा में चल रही हैं, तो चाल इन दोनों की घटेगी, तो 60 ऋण 40, यहाँ से चाल मिलेगी किलोमीटर प्रति घंटा में, गुणा कर देंगे इसमें पाँच बटे अट्ठारह का, तो हमारे पास साठ ऋण चालीस बीस, बीस गुणे पाँच सौ, सौ बटे अट्ठारह मीटर प्रति सेकंड आ गई अब चाल। अब निकालते हैं समय, तो समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। दूरी हमारे पास 200 मीटर बटे चाल है सौ बटे अट्ठारह, अट्ठारह बटे में है, ऊपर जाएगा, यहाँ पर दो, दो सौ के साथ हो गया गुणा। अब दो शून्य से दो शून्य कट जाएंगे, समय बराबर हो जाएगा दो गुणे अट्ठारह यानी कि छत्तीस सेकेंड। तो छत्तीस सेकेंड हो जाएगा हमारा सही उत्तर। अब चयन करते हैं सही विकल्प का, तो यहाँ पर दूसरा विकल्प दिया गया है छत्तीस सेकेंड। तो धन्यवाद, मिलते हैं अब नए प्रश्न के साथ।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।